Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
NPX buyers association के वरिष्ठ मेंबर और रेडिकल Realty Media फाउंडेशन के ग्रेनो चैप्टर के general secretary Shri NS Dhingra का संदेश दिल्ली एनसीआर के घर खरीदारों की तरफ से देश के पीएम और प्रदेश के सीएम के लिए।
आदरणीय प्रधानमंत्री महोदय, मैं इस वीडियो के द्वारा आपका ध्यान नोएडा में के real estate सेक्टर में होने वाले अत्याचार के विषय में आकर्षित करना चाहता हूं। आपको विदित होगा कि जेपी समूह के द्वारा 30,000 से अधिक बायर्स का ऑन एन एवरेज 40 लाख रुपए से 50 लाख के बीच में प्रति बायर की दर से पैसा इन्होंने वसूल किया हुआ है। पिछले गत 5 वर्षों से उनके पास पूरा पैसा पहुंचा हुआ है। 2010 से लेकर 2013 के बीच में ये सारा पैसा इन्होंने से वसूल किया था, इस वादे के साथ कि 2013 में ये हम लोगों को रहने के लिए घर दे देंगे। आज तक हमें घर की आशा हमारी धूमिल होती हुई नजर आ रही है और हम अत्यधिक निराश हो चुके हैं, क्योंकि रेरा लागू होने के बाद इनको पेनल्टी का जो डर पड़ा उसके कारण इन्होंने आईबीसी की शरण ले ली और आईबीसी के थ्रू द्वारा ये अपने आप को ये निष्कलंक और निष्पाप होकर बाहर निकलकर दूसरे रास्ते से व्यापार करना चाहते हैं, हमारे पैसे को खाना चाहते हैं। मुझे खेद है कि केंद्र सरकार की तरफ से या राज्य सरकार की तरफ से इस विषय में हमारी सहायता में कोई कदम नहीं उठाया गया। पिछले 3 सालों का, 3 वर्षों का यदि आप फॉरेंसिक ऑडिट करवाते हैं जेपी एसोसिएट और जेपी इंफ्रा के बीच का, आपको तुरंत सब कुछ पता लग जाएगा कि इन्होंने हमारे पैसे का क्या किया है। इसमें बैंक भी उतने ही दोषी हैं जितना दोषी जेपी समूह है। बैंकों ने ये जानते बूझते हुए भी कि जेपी समूह ने हमसे इतना पैसा ले चुके हैं, 90% से 95% तक पैसा ले चुके हैं, और उस पैसे का इन्होंने क्या किया, बिना किसी प्रकार की जांच किए उन्होंने इनको इतने अधिक लोन्स दे दिए कि आज वो डूबने की कगार पर है।
कृपया इस विषय में शीघ्र निर्णय लें। आपके कदमों की बहुत आवश्यकता है। देश की निगाह पूरी आपके ऊपर है, हमारी आशाएं आपके ऊपर टिकी हुई हैं, क्योंकि हमें आपके और एक उच्चतम न्यायालय के सिवा कहीं शरण नजर नहीं आ रही है। आईबीसी में जाने के कारण राज्य सरकार के अधिकार क्षेत्र से ये बात बाहर हो चुकी है। केंद्र सुप्रीम कोर्ट में जाने के कारण राज्य सरकार के हाथों से ये बाहर हो चुकी है, लेकिन अभी कानून के सहारे ये बचकर निकलने के, हमारे पैसे को निगलने के फिराक में है। कृपया इसकी तरफ ध्यान देकर इस समस्या का उचित समाधान करें। आप जानते हैं 3 पीढ़ियां बर्बाद हो रही हैं। मेरे जैसा व्यक्ति जो 70 साल की आयु में आपसे हाथ जोड़कर निवेदन कर रहा है, कारण कि मैंने अपनी सारी पूंजी जो मुझे प्रोविडेंट फंड में मिली सब इसको दे दी, ताकि रहने को नीड मिल जाएगा, स्थान मिल जाएगा मुझे। मेरा बेटा जो इसकी किश्त भर रहा होगा, मेरा नहीं भर रहा, सैकड़ों भर रहे हैं, जो भर रहे हैं किराए के मकान में रह रहे हैं, 25 से 30 हजार रुपए, 40 हजार रुपए किराया दे रहे हैं और 50,000 रुपए ये किश्त दे रहे हैं, जिस मकान की मिलने की उन्हें आशा भी नहीं है। तीसरी पीढ़ी, वो उनके बच्चे अगर गिने तो मेरा प्रपोत्र प्रपोत्री, मेरे बेटे ने ये सोचा था कि मैं उस मकान में जाकर रह लूंगा, किराया बंद हो जाएगा, ये 25 से 30 हजार रुपये इस तीसरी पीढ़ी पर मैं खर्च करूंगा, इसके पढ़ाई पर, और इसको शिक्षा देकर देश की प्रगति में सहयोग दूंगा। वो आज इतना परेशान है, मानसिक रूप से टूट चुका है, क्योंकि वो एक अपने बूढ़े पिता से अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए पैसे मांगता है। देश को संभाल रहे हैं, अच्छी तरह से संभाल रहे हैं, अर्थव्यवस्था को अच्छी तरह से संभाल रहे हैं, लेकिन हमारी अर्थव्यवस्था समाप्त हो रही है श्रीमान। हम आत्महत्या की कगार पर हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बीमारी से जूझ रहे हैं, आत्महत्या की कगार पर आ चुके हैं, विक्षिप्त से हो रहे हैं। कृपया इसकी तरफ तुरंत ध्यान दें। धन्यवाद।